मोहम्मद शमी ने यूपी क्रिकेट एसोसिएशन की खोली पोल, जनता ने यूपी सरकार पर उठाए सवाल। मोहम्मद शमी ने वर्ल्ड कप 2023 को यादगार बनाया। तेज गेंदबाज ने टूर्नामेंट में सबसे ज़्यादा 24 विकेट झटके। हालाँकि उन्हें शुरुआती चार मैच में मौका नहीं मिला था। हार्दिक पंड्या के चोटिल होने पर उन्हें टीम में जगह दी गई। भारतीय टीम ज़रूर खिताब जीतने से चूक गई। फाइनल में ऑस्ट्रेलिया ने भारत को छह विकेट से हराया। ट्रेविस हेड ने शतक जड़ा था। इस बीच शमी ने अपने शुरुआती दिनों के स्ट्रगल को लेकर कई बातें कही हैं। उन्होंने बताया कि वो दो बार यूपी टीम के लिए रणजी ट्रॉफी का ट्रायल देने के लिए गए थे, लेकिन दोनों ही बार उन्हें निराश होकर वापस लौटना पड़ा। मालूम हो कि शमी वर्ल्ड कप के इतिहास में 50 विकेट लेने वाले पहले भारतीय गेंदबाज भी बन गए हैं। पूमा इंडिया से खास बातचीत में मोहम्मद शमी ने बताया कि शुरुआत में मैं दोस्तों के साथ रेत में भागकर ही ट्रेनिंग करता था। रणजी खेलने से पहले मैं सिर्फ़ रनिंग ही करता था। रणजी के दौरान ही मैंने जिम जाना शुरू किया। दो साल यूपी रणजी ट्रॉफी टीम के लिए ट्रायल देने गया, लेकिन फाइनल राउंड के बाद मुझे मारकर बाहर कर देते थे। उन्होंने बताया, जब पहले साल ट्रायल के बाद जब मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ तो सोचा कोई बात नहीं, दूसरी बार फिर आएँगे। मोहम्मद शमी ने बताया कि दूसरे साल ट्रायल में 1600 खिलाड़ी पहुँचे, उन्हें तीन दिन में इनका ट्रायल लेना था। बड़े भाई भी मेरे साथ गए थे। उन्होंने कहा कि मेला चल रहा है। इसके बाद भैया ने उस समय के चीफ सेलेक्टर से बात की। उनको वो जवाब मिला जो सोचा नहीं था। उनसे कहा गया कि मेरी कुर्सी हिला सकते हो तो लड़का सिलेक्ट हो जाएगा। इस पर भैया ने कहा कि हिलाने की बात छोड़िए, मैं कुर्सी उल्टा भी कर सकता हूँ। मेरे पास इतनी पावर है। मोहम्मद शमी ने बताया कि भैया ने कहा कि अगर उसमें दम होगा तो ही लेना। इस पर उनसे कहा गया कि यहाँ दम वालों का कोई काम नहीं। इसके बाद उन्होंने फॉर्म फाड़ दिया और कहा कि आज के बाद हम लोग यूपी नहीं देखेंगे। मोहम्मद शमी के इस बयान को लेकर जनता ने यूपी सरकार को आड़े हाथों ले लिया है। पत्रकार प्रवीण मोहता ने एक्स पर लिखा है, मोहम्मद शमी उत्तर प्रदेश के अमरोहा के रहने वाले हैं, लेकिन क्रिकेट बंगाल से खेलते हैं। पूछिए क्यों? उत्तर प्रदेश क्रिकेट एसोसिएशन के बारे में इस क्यों का जवाब शमी ने बड़ी सरलता से दिया है। आशीष कुमार नाम के एक शख्स ने लिखा, शमी भाई ये नई बात नहीं है, जिसके जेब में गांधी वहाँ है सबसे बड़ा खिलाड़ी, यही है यूपीसीए की सच्चाई। शमी भाई ने जो भी कहा है वो बिल्कुल हकीकत है। सुरेंद्र शर्मा नाम के एक शख्स ने लिखा, यूपी सरकार को इसका संज्ञान लेकर उन अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए। एक ने लिखा, हकीकत, खेलों में निष्पक्षता खत्म है, टैलेंट को कुचला जाना ठीक नहीं, देश में एक पारदर्शी खेल नीति होनी चाहिए, तब जाकर ही हम ओलंपिक सहित सभी वैश्विक प्रतिस्पर्धा में बेहतर बन पाएँगे। आखिर कब तक हर स्तर पर देश को बर्बाद किया जाएगा? सुधार होने चाहिए, टैलेंट की कमी नहीं। भारतीय तेज गेंदबाज ने बताया कि मैं शुरुआत से ही जिद्दी था। इसके बाद उन्होंने मुझे त्रिपुरा भेजा, लेकिन वहाँ भी मुझे मौका नहीं मिला। इस तरह से मेरे तीन साल खराब हो गए। यूपी क्रिकेट बोर्ड को लेकर मोहम्मद शमी के इस बयान पर आप क्या सोचते हैं? कमेंट में अपनी राय ज़रूर दें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन बटन ज़रूर प्रेस करें ताकि खेल जगत से जुड़ी हर बड़ी अपडेट आप तक पहुंचती रहे।